हे दोस्तों, YouHelp channel में आप सभी का स्वागत है, उमीद करते हैं, आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे एक नई सरकारी नौक्री के साथ, मैं सिवराद चोधरी, आप सभी का आपके इपने channel, YouHelp channel में बहुत-bहुत स्वागत करता हूं, दोस्तो आज मैं आठवी पास candidate के लिए ऐसे vacancy के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें कोई exam नहीं देना है सीधी भरती है interview की अधारवाइस पर selection होना है वीडियो को आप सुरू से लेके last तक पूरा वीडियो देखे ताकि कोई भी information skip ना हो वीडियो को आप लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे सब्सक्राइब करने के बाद bell notification पर यानि की घंटी पर जरूर क्लिक कर दे इससे benefit यह होगा कि जब भी हम कोई भी comment job करना है वीडियो बनाएंगे तो उसका direct notification आप सभी को मिल जाएगा याठ पर पास candidate के लिए vacancy है total 5 अलग-अलग units पर अलग-अलग division पर यह vacancy आई है वीडियो की description में पूरा notification मिल जाएगा application form भी आपको मिल जाएगा application form इसका आपको जो है वो offline भरना है और यह सीधी भरती है direct interview के अधार पर इस पर selection होना है कोई भी exam जो है वो इस पर नहीं होना है percentage भी इस पर इस पर आपका selection होना है यह application form है इसको भरने की कोई fees नहीं है वीडियो की description में यह application form आपको मिल जाएगा application form का print निकाल करके by hand इस application form को जो है वो आपको fill करना है और जिस भी units के लिए आप apply कर रहे हैं वहाँ यह address दिया गया है यह जैसे माली जाव फर्ष्ट यूनिट के लिए अप्लाइ कर रहे है तो right side में यह address दिया गया है उस address पर आपको submit करना पड़ेगा जिस भी unit के लिए आप apply कर रहे है वहाँ उस address पर आपको by push या by hand आप इसको submit कर सकते हैं कम से कम यह जापकी जो है वह 20 साल होना चाहिए और maximum age limit एक जनवरी 2018 तक 60 साल उससे कम ही होना चाहिए तभी आप apply कर सकते है आठ भी पास योगता है डारेक्ट इंटर्वी के धारपर selection होगा जोब लोकेशन आपकी कोलकाता रहेगे वेश वेंग ओल में वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि इस तरह की सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मिलते अगले वीडियो में नई वेकेंसी के सांद उसकुराते रहें पढ़ते रहें बढ़ते रहें थैंकि सो मच